Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Hello friends, welcome to my channel Ratan Baisa ki Rasoi. तो आज हम हमारी रसोई में बहुत ही शानदार डिलीशियस सबकी फेवरेट चंद्रकला की रेसिपी लेके आए हैं, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। तो होली भी आने वाली है फ्रेंड्स, त्यौहार आए और त्योहारों में मीठा ना बने ऐसी कोई बात ही नहीं होती है। तो स्पेशल होली के लिए हम आज चंद्रकला बनाएंगे, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। तो देखिए कितनी शानदार लग रही है देखने में। वीडियो अच्छा लगता है तो मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाल बटन दबा के सब्सक्राइब करें और बेल प्रेस ज़रूर करें, ताकि जब भी हम कोई नया वीडियो अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन जो है आपको तुरंत मिल जाए। और वीडियो अच्छा लगता है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें फ्रेंड्स, ये टोटली फ्री है। तो ये देखिए डिलीशियस चंद्रकला बनाने शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम एक बाउल ले लेंगे। बाउल के अंदर हम दो cup मैदा छान के ले लेंगे। इसके अंदर डालेंगे एक पिंच नमक। इसमें डालेंगे हम पाँच टेबल स्पून घी। घी डालना यहाँ पे ज़रूरी है। सबसे पहली टिप है फ्रेंड्स, अगर घी डालेंगे मोयन के लिए तो आपकी चंद्रकला है जो बहुत ही क्रिस्पी और खस्ता बनेगी। इस तरह से घी को जो है हम मैदे के अंदर मिक्स कर देंगे। मोयन आपने परफेक्टली डाला है, कैसे पता चलेगा? तो इस तरह से डो को जो है मुट्ठी में बांधिए। जैसे ही मुट्ठी में डो बंध रहा है इसका मतलब आपका मोयन जो है बिल्कुल परफेक्ट है। तो इतना मोयन जो है आपको डालना है। अब हम इसके अंदर थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करते हुए इसका सख्त सा डो बना के तैयार कर देंगे। कोई भी डाउट है तो कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हैं और ingredients जो हैं मैं डिस्क्रिप्शन में देती हूँ, तो आप वहाँ से ले सकते हैं। तो ये देखिए, ये हमने डो जो है रेडी कर दिया है। डो के अंदर आपको क्रैक्स लग रही हैं, कोई बात नहीं, आप इसे ऐसे ही ढक के 20 से 25 मिनट के लिए छोड़ दीजिए। इसके लिए दूसरा प्रोसीजर शुरू करते हैं। अब हम लेंगे एक कढ़ाई और कढ़ाई में थोड़ा सा हम घी डाल के कढ़ाई को जो है अच्छे से ग्रीस कर देंगे, क्योंकि हम इसके अंदर सारे ड्राई फ्रूट्स को रोस्ट कर रहे हैं, तो इससे क्या है कि वो जलेंगे नहीं। तो मैंने यहाँ पे काजू, पिस्ता और बादाम लिया है और किशमिश लिया है। ड्राई फ्रूट आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब हम यहाँ पे एक खोपरे को जो है कद्दूकस कर लेंगे। आप चाहे तो desiccated coconut का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो इन्हें हम गैस की फ्लेम को लो रखते हुए, लो रखनी है फ्लेम को, लो रखते हुए हम इन्हें अच्छे से भून के ले लेंगे। तो यहाँ पे खोपरा जो है कम से कम पाँच से छः टेबलस्पून हमने इस्तेमाल किया है।
तो इसे हम अच्छे से रोस्ट कर देंगे। इन ड्राई फ्रूट्स को और ये desiccated coconut को हम अच्छे से रोस्ट करेंगे तो इसमें से बहुत ही अच्छी सौंधी खुशबू आती है। अब हम किशमिश भी डाल देंगे। ड्राई फ्रूट्स आप अपने मनपसंद के ले सकते हैं। तो इन्हें हम अच्छे से रोस्ट करके लेना है। तो ये रोस्ट हो गए हैं। अब हम इन्हें एक बाउल में ट्रांसफ़र कर देंगे। बाउल में ट्रांसफ़र करके हम इन्हें बिल्कुल ठंडा कर देंगे। तो इन्हें ठंडा करना ज़रूरी है। अब हम यहाँ पे लेंगे मावा। तो मावा की रेसिपी मैंने अपने चैनल में अपलोड कर रखी है। मैंने उसी पैन का इस्तेमाल किया है। आप चाहे तो बाहर से मावा भी ले सकते हैं। तो 200 ग्राम मैंने यहाँ पे मावा लिया है। अगर आप बाहर से मावा ला रहे हैं, कद्दूकस करके ले लीजिए या फिर हाथों से क्रम्बल करके लीजिए। इसका मॉइस्चर निकलने तक हम इन्हें अच्छे से फ्राई करेंगे। ये बिल्कुल फ्रेश मावा है फ्रेंड्स, कोई भी मिठाई बनाने जा रहे हैं और फिर मावा ना हो तो आप मिल्क पाउडर से घर पे बहुत ही आसान वे में तीन ingredients और तीन मिनट में ये मावा जो है घर पे ही बना पाएँगे। टेस्ट भी बहुत ही लाजवाब होता है। तो इसका मॉइस्चर निकलने तक हम इसको गैस की फ्लेम लो रखते हुए हम इसे अच्छे से फ्राई कर देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा मावा भी जो है एक डो फॉर्म में आने लग गए हैं। इसका मतलब मावा जो है हमारा अच्छे से फ्राई हो चुका है। तो अब हम इसे एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर देंगे। इसे बिल्कुल ठंडा करना है। तो मावा और जो हमने ड्राई फ्रूट रोस्ट करके लिए थे दोनों को ठंडा होने देंगे। अब हम चलते हैं तीसरे प्रोसीजर में। तो यहाँ पे मैंने एक पैन ले लिया है। पैन के अंदर मैंने यहाँ पे 300 ग्राम चीनी ली है और तीन चौथाई कप मैंने यहाँ पे पानी लिया है। इसकी हम चाशनी बनाएँगे। चाशनी हम थोड़ी सी ज़्यादा क्वांटिटी में बनाएँगे क्योंकि हमें जो चंद्रकला है इसके अंदर डिप करनी है। तो चाशनी को जो है ज़्यादा नहीं पकाना है। एक तार या दो तार की चाशनी हमें नहीं बनानी है। चीनी को घुलने दीजिए और गैस की फ्लेम हाई रखते हुए तीन से चार मिनट के लिए इसे आप पका दीजिए। अब हम यहाँ पे ऑरेंज फूड कलर डाल रहे हैं। आप चाहे तो यहाँ पे केसर भी डाल सकते हैं, मैं केसर अवॉइड करती हूँ। तो ये देखिए, इससे जो है कलर अच्छा आएगा। तो ये हमारी चाशनी भी ऑलमोस्ट बन के रेडी हो चुकी है। हाथों के बीच में देख सकते हैं आप लेके ठंडा होने के बाद चिपचिपी होनी चाहिए। अब हम यहाँ पे इलायची पाउडर डाल देंगे। जिस तरह से हम गुलाब जामुन की चाशनी, जलेबी की चाशनी बनाते हैं, सेम उसी टाइप की चाशनी हमको यहाँ पे बनानी है। तो ये हमारी चाशनी भी रेडी हो चुकी है। गैस की फ्लेम को कर देंगे ऑफ और इसे हम साइड में रख देंगे। अब हम जाते हैं कि चंद्रकला बनाने के प्रोसीजर में। तो ये देखिए मावा जो है बिल्कुल ठंडा हो गया है। तो हाथों से हम इसे इस तरह से तोड़ देंगे।
अब हम ड्राई फ्रूट्स मावा एक बाउल के अंदर ही ट्रांसफ़र कर देंगे। अब हम डालेंगे इसके अंदर पीसी हुई चीनी। चार से पाँच टेबलस्पून हम यहाँ पे चीनी का इस्तेमाल करेंगे। आप नॉर्मल चीनी को भी पीस के ले सकते हैं या फिर बूरा या कगार आपके पास अवेलेबल है तो उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो पाँच टेबलस्पून मैंने यहाँ पे पीसी हुई चीनी का इस्तेमाल किया है। अब हम इसे हाथों से इस तरह से मिक्स कर देंगे ताकि ये अच्छे से मिक्स हो जाए और मावा के टुकड़े हैं वो भी अच्छे से टूट जाए। तो इस टाइप की फीलिंग हमें रेडी करना है। ये फीलिंग भी रेडी हो चुकी है। तो अब हम लेंगे डो और इसे एक बार हम अच्छे से गूंद के इसको सॉफ्ट बना देंगे। तो ये देखिए, हो गया ना सॉफ्ट। अब हम इसकी एक लोई तोड़ देंगे और चकले पे इसको हम बड़ी सी रोटी के आकार में बेल देंगे। आप चाहे तो छोटी छोटी पूरियाँ भी बेल के बना सकते हैं, बट मुझे जो है ये प्रोसीजर इजी लगता है क्योंकि हमें जो पूरियाँ चाहिए सब सेम साइज़ की चाहिए। तो इस तरह से ढक्कन, ग्लास, कटोरी आप जिस किसी से भी कट करना चाहते हैं कट करके ले लीजिए। तो ये प्रोसीजर से फ्रेंड्स क्या होता है ना, पता चलता है कि भाई हमने जितनी भी पूरियाँ बनाई है सब सेम ही माप की हैं। तो इस टाइप से हमने यहाँ पे चार पूरियों को कट करके ले लिया है। ये देखिए, इसका एक्स्ट्रा डो हम निकाल देंगे। तो चंद्रकला के लिए ये चार पूरियाँ रेडी हो चुकी हैं। इससे हम दो चंद्रकला बनाएँगे। तो ये ना खुले, इसके लिए हम कॉर्नर्स पे जो है पानी लगा देंगे। पानी लगाना ज़रूरी है फ्रेंड्स, क्योंकि पानी लगाने से क्या होगा ना कि ये आपकी चंद्रकला जो है तेल में फ्राई होने के लिए जाएगी, तब खुलेगी बिल्कुल भी नहीं। तो इस तरह से पानी लगा दीजिए और अब हम डालेंगे इसमें stuffing. तो stuffing भी हमारी बिल्कुल ठंडी हो चुकी है। यहाँ पे ना तो ज़्यादा डालनी है, ना ही कम डालनी है, हिसाब से आप डाल सकते हैं। अब हम दूसरी पूरी को उठाएँगे और इसके ऊपर हम रख देंगे और इसके किनारों को जो है हम अपने हाथों से अच्छे से परफेक्टली प्रेस कर देंगे ताकि ये जो है खुले ना। रोटी आपको एकदम परफेक्ट बेलनी है, ना तो मोटी ना पतली, इस टाइप की रोटी जो है आपको बिल्कुल नहीं बेलनी है। एक ही साइज़ की रोटियाँ बेलेंगे तो पूरियाँ अच्छी से परफेक्टली साइज़ की निकलेगी, यानी कि पतली मोटी नहीं निकलेगी। तो ये चंद्रकला बनाना शुरू करते हैं। इस तरह से कॉर्नर को खींचिए, अंदर की ओर प्रेस कीजिए, थोड़ा सा खींचिए, अंदर की ओर प्रेस कीजिए। अंगूठे और उंगली की सहायता से डो को बाहर खींच के फिर अंदर की ओर प्रेस करना है। बहुत ही सिंपल है फ्रेंड्स, अगर आप बिगनर्स हैं तो कोई बात नहीं, धीरे धीरे कीजिए, आसान से हो जाएगी। थोड़ा सा डो को बाहर की ओर खींचिए, प्रेस करते समय थोड़ा सा हम प्रेस करते हैं तो उससे जो है थोड़ी सी पूड़ी बड़ी हो जाती है। फिर हम इस तरह से कॉर्नर को खींचते हुए अंदर की ओर प्रेस करते जाएँगे तो इससे हमारी चंद्रकला जो है बनके रेडी हो जाएगी। तो सेम प्रोसीजर से हमने यहाँ पे चार चंद्रकला बना के तैयार कर दी हैं, आप देख पा रहे हैं।
अब चलते हैं तलने के प्रोसीजर में। तो मैंने यहाँ पे तेल जो है गरम कर दिया है। तेल आपको ज़्यादा गरम बिल्कुल नहीं करना है। जिस तरह से हम गुलाब जामुन को फ्राई करते हैं और गुनगुना तेल हमें चाहिए, उसी टाइप का तेल जो है चंद्रकला को फ्राई करने के लिए चाहिए। आप देख रहे हैं जैसे हम अंदर छोड़ रहे हैं, छोटे-छोटे बबल्स आपको दिख रहे हैं। तो बस इतना ही तेल हमको यहाँ पे गरम करना है। ये है फ्रेंड्स खास टिप कि अगर तेल ज़्यादा गर्म होगा तो आपकी चंद्रकला है जो बाहर से जल जाएगी और अंदर से कच्ची रह जाएगी। गैस की फ्लेम को आपको लो मीडियम ही रखना है। ये देखिए, इसे यहाँ पे थोड़ा सा फ्राई करने में टाइम लगता है। कहते हैं ना फ्रेंड्स, सब्र का फल मीठा होता है। तो इन्हें धीरे धीरे फ्राई होने दीजिए, फिर खाइए, बहुत ही ज़्यादा मीठी लगेगी। तो ये देखिए, इस तरह से हम इन्हें स्पून की सहायता से इस तरह से पलट देंगे। तो इन्हें हम अलट पलट करते हुए सुनहरा कलर आने तक फ्राई करना है। वीडियो अच्छा लगता है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से लाल बटन दबा के सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम बहुत ही ईजी वे में रेसिपीज़ बताते हैं। तो ये देखिए, ये हमारी चंद्रकला का सुनहरा प्यारा सा कलर आ चुका है। कितनी शानदार लग रही है फ्रेंड्स, देखिए ना। अब हम इन्हें करछी की सहायता से बाहर निकाल देंगे और इसका एक्स्ट्रा तेल जो है हम इसे इस तरह से झटकेंगे तो इसका तेल जो है सारा निकल जाएगा। अब हम इन्हें डाल देंगे डायरेक्ट चाशनी में। डाल देंगे। चाशनी में आपको एक से दो मिनट के लिए रखना है, फिर इस तरह से आपको जो है पलट देना है। मैंने इसमें ऑलरेडी बहुत सारी चंद्रकला को जो है डिप करके ले ली है, इसके लिए चाशनी आपको थोड़ी सी कम लग रही होगी। तो इस तरह से हम इन्हें डिप कर देंगे। तो ये लीजिए, ये हमारी चंद्रकला बन के रेडी हो चुकी हैं। देखिए, देखते ही मुंह में पानी आ रहा है। तो अब हम इन्हें एक सर्विंग प्लेट में सर्व कर देंगे और इसे ज़्यादा खूबसूरत बनाने के लिए हम इसके ऊपर लगा देंगे चांदी का वर्क। ये टोटली ऑप्शनल है फ्रेंड्स, अगर अवेलेबल है तो लगाइए, वरना इसे आप स्किप भी कर सकते हैं। कोई बता भी नहीं पाएगा कि आपने ये घर पे बनाई है। पिस्ता से गार्निश कर देंगे तो ये हमारी चंद्रकला बनके रेडी हो चुकी है।